दोस्तो नमस्कार मैं आपका दोस्त मितले से और आप देख रहे हैं मैंस वाबा किरें तो आए दोस्तो आज हम बात करते हैं सिंग यूनिट में गेरल चेंज कैसे करते हैं और लेवल कहां से देखते हैं और किस तरह से डालेंगे तो हमारा वाइल नीचे कम गिरे तो आए दो दोस्तों यह हमारा स्विंग यूनिट है पुड़ा और इसमें हम आपको बताते हैं कि ड्रेंड प्लॉक कौन सा है और कहां से वाइल डालते हैं तो यहां से हम ओयल डालेंगे और नीचे जो है कि ड्रेंड प्लॉक है तो आईए अब हम आपको ड्रेंड प्लॉक दिखाते हैं यह हमारा नीचे जो है यह ड्रेंड प्लॉक है यहां से हम ओयल को ड्रेंड करेंगे बाहर निकालेंगे अब हम ले लिए हैं ग्रीस गन और इसको साफ कर लिए हैं साफ करके अब इसमें हम 220 नंबर गेरल डाल रहे हैं ये जो गेरल डाल रहे हैं ये 220 नंबर है तो अब हम इसमें डाल लेते हैं और भरने के बाद एक बार हम इसको ग्रीस गन को थोड़ा चला लेते हैं चलाने से यह है कि जो grease है हमारा pipe में वह बहर आ गया आप देख सकते हैं grease pipe का बहर आ गया अब जो है कि हम चलके उसमें डालेंगे देख सकते हैं मैं लेंकी ले लिए हूँ अब लेंकी से जो है drain block को खोल रहा हूँ आप और drain block खोलने के बाद वायले हां से drain कर देगे वाइल डालते है अब आप देखिए ड्रेंट खुल गया वाइल थोड़ा सा नीचे गिरा क्योंकि हमारे पास अभी ट्रेड नहीं है कि किसी तरह बाल्टी में जो रुकेगा रुकेगा नहीं तो बाद में साफ करवाएंगे खुल गया अब वाइल इधर से गिर रहा है अब थोड़ा सा क्या है कि कि लिए अट दीख नहीं पा रहा है आपको देख सकते हैं दोनों ही नट इसलिए खोल दिया हो कि जल्दी जो है कूपर सहा पास करेगा और वाइल अपना निकल जाएगा तो वाइल निकलने का हमें इतिजार कर रहे हैं वाइल जब निकल जाएगा उसके बाद हम वाइल फिर डालेंगे अब जो है कि हम grease gun को उपर रख लेंगे और grease gun से ही डालेंगे oil pumping करेंगे और धेरे-धेरे pump करेंगे तो oil भड़ जाएगा और इस तरह से डालेंगे तो हमारा oil भी जो है कि नीचे नहीं गिरेगा तो आई अब देखिए अब आप देख सकते हैं कि हम अब उपर वाले जहां से nut खोले थे वहां से आई डाल रहा है और नीचे थोरह बहुत आई निकल रहा है और वह बाल्टी में रुक लेड़ा है उसके बाद जब वह था साफ आई लाने लगेगा तो फीर उपर से देंट प्लक डाल के कसके और फिर अडाल डालेंगे अब हम देंट प्लक कस दे रहा हैं और देंट प्लक कसके उसके बाद वह आई लब भर देंगे, उपर वाला जो छेदा जहां से डाल रहे हैं, अहां से वाइल आने लगेगा, तो हमारा लेवाल आ जाएगा, तो आईए अब वाइल डालते हैं, इसको एक बार एलंकी से बढ़िया तरह से टाइट कर लेंगे, ताकि लीक न रहे, और थोड़ा सा कपड़ा से भी इसको साफ कर लेंगे, ताकि एकर लिक युक्यों हो, तो दिखे, जाए पर देंगे, जाए पर रहे, जाएगा जाए न से लाइगा, तो पसक्तितनाल, तो आपकर लाइगे, तो दाएगे, आधर एक।ाण कर नियुक्रण बाहे, जाएगे, वाईगे, अब इनकी टाइट होगा उसके बाद आप जो है कि साफ करके देख लिए लेकेज वहां से नहीं है आप देख सकते हैं और उपर वाला उच्छा से देख रहे हैं आप ग्रिस गन के नेपल से ही नेपल खोल दिया है उसका जो पाइप है उससे ही वाइल डाल रहा है थोड़ा पॉम्प चलाना पड़ता है अराम राम सब इस तरी कैसे वाइल भड़ जाएगा अब देखते हैं निकाल करके कि वाइल भड़ा या नहीं तो अब हम ग्रिस गन का पाइप निकालते हैं अंदर से और निकाल के एक बड़ चेक करते हैं अब लग रहा है आईल भड़ गया है क्योंकि आईल उपर सरी टॉनार आए आप देख सकते हैं अब जो है कि आम इधर का जो बोल्ट है उसको चरहा देंगे और चरहा के छोड़ देंगे अब एक बार ये लिंकी से फूल टाइट कर देते हैं और टाइट करके आप कपड़ा मार देंगे हमारा आल कंप्लेट हो गया दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक से और सब्सक्राइब